निमस्कार किसान भाईयो स्वागत है सभी का ट्राक्टर कारवा हमारे YouTube चल्व में तो किसान भाईयो आज हम आपके सामने लिख रहे हैं दो ट्रेक्टर, कैप्टन दो तीन और कैप्टन दो आट तीन यहने के 223 4-wheel drive का tractor और Captain 213 का tractor इन दोनों tractor के बारे में आज हम देखेंगे कि कौन सा tractor बहतर रहेगा या इन दोनों tractor को आमने समने रखकर यह देखेंगे कि क्या इस tractor में बदलाव किया है और क्या कुछ अलग-अलग इस model में देखने को मिलने वाला है तो वीडियो कौन तक द पहले हम जान लेते हैं Captain 223 ट्रैक्टर के कुछ फीचर्स तो इस ट्रैक्टर में 9 फीचर्स हमें देखने को मिलते हैं जिसमें ADD से hydraulic system दिया है differential lock, front opening bonnet, LED lights front और tail दोनों भी, oil immerse brake, projector headlamp, rubber pad, side shift gears और wide foot with rubber mat यह सारी फीचर्स हमें देखने को मिलते हैं 223 में अब 233 में क्या देखने को मिलने वाला है तो तीन सेलेटर का engine ADD से hydraulic, front opening bonnet, LED light front और tail दोनों new styling, oily immerse brake, projector headlamp, rubber pad pedals, side shift gears, wide foot floor, 9 plus 3 का high medium or low plus reverse का transmission gears और differential lock यह चीज़े हमें देखने को मिलने वाली हैं 213 में अब जान लेते हैं engine के बारे में तो पहले लेते हैं captain 223 मोडल जिसमें हमें engine देखने को मिलता है 22 hp का 3 cylinder के साथ और 952 cc का engine इसमें दिया गया है जिसका router speed है 3000 RPM वही अगर बात करेंगे हम captain 283 का तो जिसमें हमें engine देखने को मिलता है 27 hp का 3 cylinder के साथ 1318 cc का engine जिसमें rated RSPM दिया है 2700 जो की इस tractor में cc का engine ज्यादा है hp भी ज्यादा है तो किसान भायो अब हम बात कर लेते हैं इस tractor के transmission की तो captain 220 में हमें sliding में इस type का gearbox देखने को मिलता है 9 forward और 3 reverse gear के साथ PTO's की बात की जाए तो 4 plus 1 का PTO's इसमें दिया गया है maximum speed 25.5 km प्रती गंटे के रफ्तार रखे दिया है polymers break इसमें दिये गया है और hydrostatic steering भी इसमें देखने को मिलती है अब बात कर लेते है captain 283 model के बारे में तो इस tractor में sliding में इस type का gearbox देखने को मिलता है 9 forward 3 reverse gear के साथ PTO's प्रती की बात की जाए तो 540 पे टाई 1000 rpm और 1000 पे टाई 1000 rpm का speed देखने को मिलता है इस tractor का maximum speed हमें देखने को मिलता है 27.22 km per hour oily mors brake भी इसमें दिये है और power steering इस tractor में हमें देखने को मिलती है tire size की बार की जाए तो captain 223 model में हमें front tire देखने को मिलता है 5 12 का वही rear tire देखने को मिलता है 8 18 का तो अब जान लेते है captain 283 के बारे में तो इस tractor में हमें 5 12 का tire देखने को मिलता है या उसको alter 185 D 12 का वही rear tire देखने को मिलता है 8 18 या 8 30 20 का तो किसन भायो ये थे 223 और 233 ट्रैक्टर के बारे में जानकरी और इनका comparison तो comparatively आपको कौनसा ट्रैक्टर अच्छा लगा है ये comment करके ज़रूर बताए अगर चैनल पर आप पहरी बार आये हैं तो ट्रैक्टर का रवा चैनल को subscribe करें और notification bell को आ करिए जो किसन भाय इस ट्रैक्टर को खरीदना चाहते हैं वो captain के नजदीक की dealership पर visit कर सकते हैं और पूरी जानकरी ले सकते हैं अधिक जानकरी के लिए या finance के बारे में जानकरी के लिए आप हमारे website www.tractorkarva.com इस website पर visit कर सकते हैं या अधिक जानकरी के लिए 9650933899 इस नंबर पर कॉल करकी पूरी जानकरी ले सकते हैं तो किसान भाईयों मिलते हैं हमारी आगनी वीडियो में नए मोडल के साथ तब तक के लिए धन्यवार दोलारी कोॉप एनवार टीर से सकते हैं को, भीडियों में हमारी आप इस फ्सोपनास हमारी को इस नहतरता है हमारी के ले नहतरता है आप हमारीक व शानकरी ए lawn लोंजवार